ओम नमह सिवाई नमस्कार जैसिया राम राध हे राध हे दोस्तों आज के वेडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि करकरासी वालों का 16 अगस्त 2020 का दिन कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीबन में क्या क्या पडिवर्तन होगा अगर आप ये जाणना चाहते हैं तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें एस्ट्रो मंदिर को आप सब्सक्राइब कर दें इस वेडियो के नीचे जैबजरंगबली कमेंट कर दें इस वीडियो के अंत में आपके आज के दिन का सुभ रंग, सुभ अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें, सुनें और फॉलो कड़ें ताकि आज के दिन आपके जीवन में कहीं कोई पड़ेशानी, कहीं कोई शमस्या नहीं हो सबसे पहला है आपका बेपार, बेबसाई, मित्रों कामकाज के दृष्टी कौन से आपका समय शामानी रहेगा आज के दिन से अगर आप नए काम की सुरुवात करना चाहते हैं या अपने कामकाज में आप कोई पडिवर्तन करना चाहते हैं कोई बदलाब करना चाहते हैं तो आप जो भी पडिवर्तन करोगे जो भी बदलाब करोगे उस बदलाब के बारे में आप साड़ी जानकाडी प् करने के बाद ही आप कोई पडिवर्तन करें यह आपके कामकाज के लिए बहुत जयादा आवस्यक है आप में से जो भी जातक विद्यार्थी हो छात्र हो तो आज के दिन पढ़ाई लिखाई के छित्र में अगर आप आगे बढ़ना चाहते हो तो अपने समय के महत्तों को आप को समझना होगा आज के दिन अगर आप समय का दुरूपयोग करते हो आप समय को बढ़बाद करते हो तो आने वाले शमय में आपके पढ़ाई लिखाई के छित्र में आपके सिक्छा के छित्र में आपको पड़ेशानी का शामना करना पड़ेगा आप में से जो भी जातक न नौकडी में आप लापडवाही बिलकुल भी ना करें। आपके बॉस या आपके सिनियर के द्वारा आपको जो टास्क मिले, आपको जो काम मिले, उस काम को बड़े ही मेहनत से और इमानदाडी के साथ आप करने का प्रियास करें। अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले शमय में आपके नौकडी में आपका प्रमोशन होगा, आपके सेलरी में कुछ बृध्धी होगा और इस वजह से आपका आने वाला समय सांदर हो जाएगा। लेकिन अगर आपके दामपत्य जीवन की बात करें तो दामपत्य जीवन के दृष्टी कौन से आपका समय शामानने से बहुत जयादा नीचे है। आज के दिन अपने बैवाहिक जीवन में अपने जीवन साथी के साथ अपने संबंध को आप मजबूत करने का प्रयास करें। इसके बाद है आपका प्रेम शंबंध है तो प्रेम संबंध के दृष्टी कौन से भी आपका समय अच्छा नहीं बितेगा। आज के दिन अगर अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से आप अपनी परेशानी साजह करते हो तो संबंध है कि आपका प्रेमी या आपकी प्रेमिका आपसे अपनी परेशानी सेयर करें, अपनी परेशानी साजह करें। और इस वजह से आपको मानसिक तनाब का शामना करना पड़ेगा। वैसे अगर आपके धन संपती की बात करें तो पैसों के द्रिष्टी को उनसे आपका समय अच्छा वीतेगा। आज के दिन आपके दैनिक जीवन या पन के लिए आपके पास पैसे काफी ज्यादा मात्रा में रहेंगे और आज के दिन आपके जीवन में पैसों की कहीं कोई समस्या नहीं होगी। तो इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन आपके लिए सुभ रंग, सुभ अंक और उपाई क्या है तो आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है लाल और मेरून आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंक है पाँच यानी की फाइब दोस्तों आज के दिन अपने समय को बहतर और सांदार बनाने के लिए आप पूरे मन से पूरे आस्था से महादेब की पूजा करें सिबसंकर शंभू की पूजा करें आपका शमय सांदार हो जाएगा तो मित्रों यही था आपके आज के दिन का रासी फल इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और इस वीडियो को आप हर जगह से एर कर दें तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद